हेलो दोस्तों, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने अपने नए वीडियो के साथ, जिसमें आज हम उत्पादन की प्रणाली से संबंधित मार्क्स के विचारों पर चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मार्क्स ने ऐतिहासिक भौतिकवाद के सिद्धांत में उत्पादन की प्रणाली पर चर्चा की है। उत्पादन की प्रणाली में उत्पादन की शक्तियां एवं उनके संबंध सम्मिलित होते हैं और उत्पादन की शुरुआत उसके निर्धारक पहलुओं के विकास के साथ ही होती है। मार्क्स उत्पादन प्रणाली के प्रथम स्वरूप को आदिम साम्यवाद कहते हैं, जिसमें शिकारी खाद्य संग्राहक के रूप में उत्पादन की प्रणाली पर समूह का अधिकार होता था। इस काल में तकनीकी प्रगति न के बराबर थी और सामाजिक स्तरीकरण बहुत सीमित था। हालांकि इसके बाद कृषि की जब शुरुआत होती है और उसके साथ तकनीकी प्रगति होती है तो सामाजिक स्तरीकरण में भी वृद्धि होती है और साथ ही निजी संपत्ति की अवधारणा का विकास होता है और वर्ग की उत्पत्ति होती है। इस प्रकार से एक नई उत्पादन की प्रणाली विकसित होती है। इसी प्रणाली को मार्क्स उत्पादन की प्राचीन प्रणाली कहते हैं। इस प्रणाली में प्रभुत्वशाली वर्ग, जिन्हें मालिक कहा गया है, कृषि भूमि के साथ भूमिहीन कृषक मजदूरों पर भी कब्जा कर लेते हैं, जिन्हें दास कहा गया। इसके बाद आता है उत्पादन का तीसरा तरीका। उत्पादन के तीसरे तरीके को मार्क्स उत्पादन का सामंती तरीका या उत्पादन की सामंतवादी प्रणाली कहते हैं। यह प्रणाली जमींदार व कृषक वर्गों के मध्य संबंधों पर आधारित है। इस प्रणाली में उत्पादन के समस्त साधनों पर, जो मुख्य रूप से कृषि भूमियां थीं, अभिजात वर्गों का अधिकार था। अभिजात वर्गों में जमींदार, जागीरदार आदि वर्ग सम्मिलित थे। इन अभिजात वर्गों को यह भूमियां राज्य को प्रदान की गई उनकी सेवाओं के बदले शासकों द्वारा दी जाती थीं। इन भूमियों पर इन्हें प्रशासनिक व राजस्व अधिकार प्राप्त होते थे। इन भूमियों पर खेती करने वाले किसान इन अभिजात वर्गों को लगान के रूप में उपज का कुछ हिस्सा प्रदान करते थे और इस प्रकार से यह अभिजात वर्ग कृषकों से बेगार कराते थे। इसके बाद आता है उत्पादन का पूंजीवादी तरीका।
इस पूंजीवादी प्रणाली में शासक वर्ग पूंजीपति वर्ग है। उसके पास उत्पादन के समस्त साधन हैं जिन पर उसे संपूर्ण अधिकार है। उसके पास पूंजी है और वह उद्योगों और कल कारखानों का मालिक है। वह अत्यधिक से अत्यधिक लाभ प्राप्ति के उद्देश्य से कार्य करता है और इस प्रक्रिया में वह श्रमिक वर्ग का शोषण करता है। श्रमिक वर्ग सर्वहारा वर्ग है जिसके पास भूमि का अभाव होता है। वह आजीविका के लिए अपना श्रम बेचता है। आधुनिक उत्पादन की प्रणाली पूंजीवादी प्रणाली ही है। मार्क्स के अनुसार उत्पादन की पूंजीवादी प्रणाली के पश्चात समाजवादी प्रणाली का प्रादुर्भाव होता है। उनके अनुसार यह उत्पादन का एक ऐसा तरीका है जहां उत्पादन के लिए एकमात्र मानदंड उपयोग मूल्य है, जिसका अर्थ है वस्तु की उपयोगिता का मूल्य। दूसरे शब्दों में उपयोग मूल्य से तात्पर्य वस्तु की मूर्त विशेषताओं से है जो मानव की कुछ आवश्यकताओं या जरूरतों आदि को पूरा करता है। मार्क्स के अनुसार किसी भी उत्पाद का एक श्रम मूल्य और एक उपयोग मूल्य होता है। मार्क्स एशियाई उत्पादन की प्रणाली की भी चर्चा करते हैं और उसकी विशेषताएं बताते हैं। जैसे मार्क्स के अनुसार एशियाई उत्पादन की प्रणाली में निजी संपत्ति का अभाव होता है। इस प्रणाली में ग्रामीण समुदाय स्वायत्त होता है और एक निरंकुश केंद्रीकृत राज्य होता है जो सार्वजनिक कार्यों पर अधिकार रखता है, विशेष तौर पर कृषि पर। इसके अतिरिक्त इस प्रणाली में राज्य सार्वजनिक अवसंरचना को वित्त प्रदान करने के लिए स्थानीय समुदायों द्वारा उत्पादित अधिशेष को जबरदस्ती और सैन्य शक्ति के नियंत्रण से प्राप्त करता है। अधिशेष की अदायगी के बाद ग्रामीण स्थानीय समुदाय अपनी अर्थव्यवस्थाओं में अपेक्षाकृत स्वतंत्र रहते हैं। इस प्रकार से मार्क्स उत्पादन की प्रणाली एवं इसमें होने वाले परिवर्तनों के आधार पर समाज एवं उसके विकास का अध्ययन करते हैं। उनके अनुसार उत्पादन की प्रणाली में परिवर्तन सामाजिक परिवर्तनों के लिए उत्तरदायी है। हालांकि विभिन्न समाज शास्त्रियों ने मार्क्स के विचारों से असहमति प्रकट की है और उनकी आलोचना भी प्रस्तुत की है, जिसके बारे में हमने अपनी पहली वीडियो में चर्चा की है। उम्मीद करता हूं कि आप सबको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। साथ ही मैं अनुरोध करता हूं कि आप सब अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में दें ताकि इसे और बेहतर ढंग से आप सबके सामने प्रस्तुत कर सकूं। धन्यवाद। जय हिंद।